भेडा घाट बड़ी से बड़ी मूर्ती रहना चाहते हैं कि आप मूर्ती लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आईए भेडा घाट आपको छोटी से बड़ी मूर्ती मिलेगा यहां आगे बढ़ते हैं और बहुत सरे दुकान हैं आप किसी भी दुकान पर ले सकते हैं आप देख पा रहे हैं छोटी से लेकर बहुत बड़ी-बड़ी मूरतिय हैं अभी और भी दुकान आप लोग दिखाएंगे पूरा वीडियो देखना आपको जैसे पसंद आया तो आप घ्याणा घाट पर आ कर ले सकते हैं आप किसी भी दिवी दियों तक मूरति यहां पर ले सकते हैं और साथ ही साथ पत्थर संगमर्वर के पत्थर से बने बहुत सरे यहां पर आप लोगों को कला देखने को मिलेगा आप उसको भी ले सकते हैं पत्थर से बना हर चीज यहां भीड़ा घाटवर मिलेगा आपको ओंको यह देखिए क्या फी सुन्दर पृतिमा बनाई बनाई हैं एक एक बार की कुद्धान में रखते हुए परासा जाते हैं यह छोटी मूरति देख्रिशन भवाना किना आका देखें देनिक जीमन में प्योग मेंने आले यह पत्थर से बनी कलाकृती भी है अब लों मिल जाएगा संग देनाचातर संग भी है और यह आप मार्बल के दुकान पे आते हैं देखिए बहुत बड़ा-बड़ा दिख रहा है इसमांवारी में छोटा दिख रहा है साही ब लेना चाहते हो या पिन मन में आ हैं कोई लेना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं भेड़ा घाट जो कि आपके रेलो स्टेशन से लगवा लगवा बीस-वाइस किल्यूमेटर के दूरी पर है असानी से आपको लाने ले जाने में इस उधा भी मिलेगी पांस साथ पूर दस पूर तक भी मूर्ति अंदर में रखा हुआ है अगर आप मूर्तियां को वहपार कर रहे हो या फिर अपने घर में ले ज़ना चाहते हो या फिर क Εंप्र उनकों नहीं मिलेगा जहां तक कि पुरह सब्सस्यादंथ मिम्ता से और आम च SSD नहीं लिए जाते हैं अ हुए आप देख पा रहे हैं कि कई सारे दुकान है अप कि किसी भी दुकान पर ले सकते हैं हर प्रकार से आपको मूर्ती मिलेगी भेडा घाट मूर्तियों को सहर भी कह सकते हो अगर और रेलेक माधन चाहते हैं तो वहां सिटी ब्याद भी चलता है और खुद की गाड़ी में आओ तो और ज्यादा बेटर लाने जिनाजे में अधियाना घाट एक तो अब भूम भी सकते हो और मूर्तिया आपको लेने का मन है यहां पर एक वर नजर हमा कर दुकान पर देख भी सकते हैं